नमस्कार दोस्तों प्रस्ण उत्तर के सिरीज में आज हम उत्तर प्रदेश UDA LDA प्रिलिम्स परिक्सिया 2001 प्राजनिती विज्ञान का प्रस्ण पत्र अध्यनवार फिशलेशन करेंगे 32 तक के क्वेशन हम कर चुके हैं अगला क्वेशन है 33 जब ग्रीन कहते हैं कि राज जिगा कार्य उत्तम जीवन के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर करना है तब यह आधार सिला रखते हैं इसका राइट अंचर ए उधारवाद की नेक्स्ट कोशिन है निम्न में से कौन मार्क्स के दर्षन का एक पक्षिथा स्काराइट अंचर सी इतिहास की आर्थिक व्याख्या इतिहास की आर्थिक व्याख्या को एतिहास एक भोतिवाद या इतिहास की भोतिवाद व्याख्या के नाम से भी जाना जाता है मार्क्स वा एंजल्स का कहना है कि आर्थिक सक्तियां ही लोगों के इतिहास का निर्मार करती हैं उत्पादक की सैली तथा अस्तित्तु के भौत धिक साधनों पर ही सामाजिक राशनेतिक तथा बहुत धिक जीवन की संपूर्ण प्रिकिडिया निर्भर है जैस मिलने रचना की है इसका राइट अंचर डी कंसिडरेशन और रिप्रेजन्टेटिव की गौवर्मेंट इसका राइट अंचर डी निमनलिकित मैंसे किसने कहा है कि अब तक के वर्तमान समाजों का इतिहास वर्ग संगर्स का इतिहास रहा है इसका राइट अंचर भी मार्क्स ने माक्स और एंजिल्स ने कम्मिनिस्ट मैनिफेस्टों में लिखा है अभी तक अस्तित रखने वाले समाज का इतिहास वर्ग संगर्स का इतिहास रहा है माक्स ने इतिहास एक परिवर्तन की प्रकिलिया में वर्ग संगर्स की भूमी का पर बिसेस पल दिया है माक्स का विस्वास था कि धन्वान और निर्धन वर्गों के बीच यह संगर्स समाज के इतिहास में तब ही से मौलिक महेंटू की वस्तु रहा है जब से आदिम जन जातियां समाज लुप तो हुआ क्योंकि उस समाज में उत्पादन के साधन सब की साजी संपत्ती होते थे नेक्स्ट कोउशिन है सामराज जिवाद पूजीवाद की अंतिम आवस्ता है यह कथन किसका है ए माक्स का वी लेनिन का सी स्टालिन का एफटी महु का इसका राइट अंसर भी लेनिन का वी आई लेनिन ने कहा है कि सामराच जिवाद विकास की उस अवस्ता में पुझीवाद है जिसमें एकाधिकारवादी पुझी तथा वित्ती पुझी का प्रभुत्व स्तापित हो चुका है और जिसमें पुझी का निर्याद प्रभुत्व साली प्रभाव गरहन कर चुका है बड़े बड़े पुझी वादी देज विश्व का बटवारा का काम पूरा करने के लिए हैं इस त्रिस्टिकोंड से लेनिन ने पर्थम विश्व युद्ध को लोगों का युद्ध नहीं बलकि सामराज जिवादी युद्ध का तथा आर्थिक छेतर में इसका कारण को जाएं नेक्स्ट कोशिन है निमनली कित में से किस बिंदु पर फासिवादी दथा साम्मिवाद का एक मत है ए वे व्यक्तिगत संपत्ती के पोसक हैं P वे अंतराष्टी इतावाद के पक्षिदर हैं C वे आर्थिक नियतिवाद के पोसक हैं या फिर D वे सरवाधिकारवादी राज्ची के पोसक हैं इसका रहाट आंचर है D पासीवादी बुद्धिवाद के खिलाब अंतराष्ट वाद, विचार धरा का अभाव, प्रेम युद्ध, सरो सक्तिमान राज्य, महामानो पूजा, तथा विश्ष्ट वर्ग में विश्वाज, हींसा को महत्व, जूट, फरेब और मक्कारी कानून को नमाना अर्थो विवस्ता पर राज्य का नियंतन, कांती विरोधी, लोगतंत्र विरोधी, नसलवाद, वो सामराजिवाद समर्थक, अंतराष्टी कानून, वो विवस्ता का विरोध, मानवी सामानता की अस्विकृत आधि को मानता है किसने आधुनिक लोग कल्यानकारी राज्य के सिध्धन्त का मार्ग प्रसस्त किया? A. Green ने, B. Spencer ने, C. Vantham ने, F. E. D. मिलने इसका राइटान से, A. Green ने, T. H. Green ने, राज्य से, तीन बड़ी बुराईयों, अग्यानता, गरीबी, वो नसा खोरी के उन्मुलन पर बल दिया और इस प्रकार उसने कल्यानकारी राज्य के सिध्धन्त का मार्ग प्रसस्त किया यद्धबी कल्याडगारी राज्य पदबंद का सर्वपृत्व प्रियोग, आर्क विसभ टेंपिल ने अपनी पुस्तक, सिटीजन एंड चर्चमेन में अधिनाईकों के सत्तावाद राज्य सब्द के विरोध में किया नेक्स्ट कोशिन है निमनलेखित में से कौन सा कथन वेंथम के नाम से जुड़ा है इसका राइट अंचर भी पुस्पिन उतना ही सुकत है जितना की कावियोपार्ट ग्रीन के अनुसार निमनलेखित में से कौन सा कथन सही है इसका राइट अंचर भी राज्य एक नेतिक सस्ता है राज जी एक आवस्यल गुराई है वेक्ति वादियों राज जी वेक्तियों की रचना है सामाजिक समझोधा वादियों तथा राज सक्ति का परिणाम है सक्ति का सिध्धान्त किसने कहा है मानोचेतना स्वतनता को आधरभूद मानती है स्वतनता अधिगारों को जन्में देती है तता अधिकार राज्जी की मांग करते हैं इसका राइट अंचर एक ग्रीन ने टियेज ग्रीन अपने राजनेतिक कल्ब विकल्ब का आरंब स्वतनता की समिक्सा के साथ करता है उसका विस्वास है कि मानोचेतना अपने विकास के लिए स्वतनता को एक आउस्यक स्थिती समस्ती है ग्रीन के अनुसार वे अधिकार जो की मानव चेतना दोरा अभिस्ट सुतंता का तप्तु है अपनी प्राप्ति के लिए राज्य की मांग करते हैं नेक्स्ट क्वेशन है निम्नलिकित मैंसे कि इस पुस्तक में मार्क्स ने राज्य को बुजरुवा वर्ग की कारी करने समीती कहा इसका राइट अंसर है सी मैनिफेस्ट कम्यूनिस्ट मैनिफेस्टों में कार्ल मार्क्स को राज्य सभाव विक समुदाएं ही मानता जैसा कि प्लेटो और अरज्टों ने माना है और नहीं व्यक्तिवादियों की तरह आवश्यक बुरा ही मानता है बल्कि मार्क्स और एंजल्स ने राज्य को सोसन का उपकरन माना है कम्यूनिस्ट मैनिफेस्टों में मार्क्स ने राज्य को पूझी पती वर्ग की कारे कारे कारणी समीती कहा है एंजल्स के अनुसार यह वर्ग राज्जी दूसरे वर्ग के दलन के लिए यंत्र मात्र है नेक्स्ट क्वेशन है निमने लिखित में से कौन सा कथन काल माक्स के दर्शन का प्रतिनी दित करता है इसका राइट आंचर है डी राज्जी सोसन का एक उपकरण है सामाजिक अभियांत्र की का सिद्धान प्रस्तुत करने वाला उधारवादी चिंतक है इसका राइट आंचर है B Karl J Popper किसने खाए है कि राज्जी का अस्तित्व इसले है क्योंकि अपराद का अस्तित्व होता है इसका राइट आंचर है B Spencer ने कहा है हरबर्ट स्पेंसर राजजी द्वारा सामाजिक और आर्थिक जियों की नियंत्रण का विरोधी था उसका विचार था कि राजजी की सक्ति व्यक्ति की स्वतनता में बाधग है स्पेंसर राजजी को एक बुराई समस्ता था यद्धपी भाव से आउस्यक बुराई मानता था और कहता था कि राजी को हमें तब तक सहन करना है जब तक की विकास के बल सरूप सामाजिक सावियों के संतुलन स्तापित न हो जाए युद्ध के विसे में टी एज ग्रीन ने कहा है कि इसका राट अंचर भी सामुहिक नरसंगहार का प्रतिनिधित्व करता है नेक्स्ट कोशिन है निमनलकित में से कौन वेग्यानिक वेक्तिवाद के अउधाना से सम्मन्द है इसका राट अंचर भी स्पेंसर engaged वेक्री वेक्तिवाद के अउधाना से सम्मन्दित है नेक्स्ट कोशिन है यह उधार्थ इच्चा वास्तवी की इच्चा है तथा वास्तवी की इच्चा इथार्थ इच्चा है यह किसने कहा है SK climate अंच it b. hub house ने हावावस का नुसार यथार्त इच्चा वास्तवी की इच्चा है तथा वास्तवी की इच्चा यथार्त इच्चा है हावावस ने अपनी प्रसिद्ध कृती एलिमेंट्स ओप सोसल जस्टिज सामजिक न्याय के मूलतत्तु में लिखा है कि स्वतनता की आधार्चिला सामजिक बंधन की आध्यात्मिक प्रकृती और सर्वहित का युक्ति-युक्ते स्वरूप है आज का आफरी ग्विशन है ग्रीन के अनुसार अधिकार है इसका राइट अंसर है C मनुस्य के आंतरिक विकास के लिए प्रिस्दितियां ग्रीन ने राज्च और समाज में अंतर इस्पस्ट करते हुए लिखा है कि अधिकार राज्च या कानून की मानिता पर आसरित नहीं होते बलकि समाज की मानिता पर आसरित होते हैं जिनका सही स्रोध समुदाई की नेतिक चेतना है यह नेतिक चेतना ही राज्च की उत्पत्ति के लिए उत्तरता ही है आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रस्णों के साथ धन्यवाद